नमस्कार दोस्त, सम्राट अशोक के माध्यम से दुनिया भर में भारत की नैतिक विजय का जो गौरव हासिल हुआ है, उसकी दीप्ति 2200 साल के बाद भी धुंधली नहीं हुई है। कुछ एक लोग उस दीप्ति को धुंधला करने के आमादा हैं। प्राचीन भारत का सबसे बड़ा साम्राज्य अशोक राज में स्थापित हुआ। एक भाषा और लिपि के जबरदस्त राष्ट्रीय एकता कायम हुई। इसी काल में भारत की नैतिक विजय पश्चिमी एशिया, उत्तरी अफ्रीका और दक्षिण पूर्व यूरोप से लेकर दक्षिण के राज्यों तक पहुंच गई थी। विश्व इतिहास में अशोक राज इसकी मिसाल है कि राज्य भी अहिंसक हो सकता है। बुद्ध और अशोक भारत की शांति संस्कृति के सबसे बड़े प्रतीक हैं। इसलिए स्वतंत्र भारत ने सारनाथ के सिंह शीर्ष को अपने राज चिन्ह के रूप में ग्रहण किया और मानवता के इस महान नायक के प्रति अपनी सच्ची श्रद्धांजलि अर्पित की। निन्यानवे भाइयों की हत्या की सच्चाई। दीपवंश, महावंश और अशोकावदान जैसे परवर्ती ग्रंथों में अशोक से संबंधित अनेक गप हैं। हमें इनसे सजग रहने की जरूरत है। मिसाल के तौर पर एक साहित्यिक गप है कि अशोक ने निन्यानवे भाइयों की हत्या की। हमें इस गप का अन्य स्रोतों से सत्यापन करना चाहिए, फिर कोई निष्कर्ष देना चाहिए। आइए इस गप का पुरातात्विक सत्यापन करते हैं। सम्राट अशोक ने पांचवें शिलालेख में अपने भाइयों के निवासों का तथा अपनी बहनों के निवास कक्षों का उल्लेख किया है, जो पाटलिपुत्र में भी, इसलिए गप ऐतिहासिक दृष्टिकोण के अमान्य है। जैसे कि हम देख आए हैं कि सम्राट अशोक द्वारा निन्यानवे भाइयों की हत्या की बात झूठी है, ऐसी ही झूठी बातों के आधार पर सम्राट अशोक की छवि धूमिल करने के लिए कुछ एक परवर्ती ग्रंथों में चंड अशोक की कपोल कल्पित अवधारणा खड़ी की गई है। इनमें सबसे आगे संस्कृत ग्रंथ अशोकावदान है। पुरातत्व में चंड अशोक का जिक्र कहीं नहीं मिलता है। यहाँ तक कि भारत के बौद्धतर राजाओं के अभिलेखों में भी इसका जिक्र नहीं है। रुद्रदामन के जूनागढ़ शिलालेख में अशोक का उल्लेख है, लेकिन वे वहाँ जन कल्याणकारी राजा के रूप में उपस्थित हैं। धम्म अशोक का उल्लेख पुरातत्विक में मिलता है। सारनाथ के संग्रहालय में कुमार देवी का अभिलेख है। कुमार देवी गहड़वाल नरेश गोविंद चंद्र की पत्नी है और काशीराज जयचंद्र की दादी थी। बारहवीं सदी के इस अभिलेख में सम्राट अशोक को धर्माशोक कहा गया। इस प्रकार हम देखते हैं कि पुरातत्व में कल्याणकारी अशोक और धम्म अशोक के पुख्ता सबूत मिलते हैं, किंतु पुरातत्विक सबूत चंड अशोक की कपोल कल्पित अवधारणा के नहीं मिलते हैं। अशोक की कुरूपता के विरुद्ध सवाल। अशोकावदान मूलतः दिव्यवदान नामक मिथक कथाओं में एक वृहद संग्रह का अंग है। इनमें अशोक से जुड़ी अनेक कपोल कल्पित कथाएं हैं। अशोक के पूर्व जन्म की कथाएं भी इसमें हैं। इसी ग्रंथ में अशोक की कुरूपता की आड़ में अंतःपुर की स्त्रियों को जलाए जाने का जिक्र है, जबकि स्त्रियों के हित के लिए उन्होंने बाकायदा विभाग स्थापित किया था। जैसा कि अभी हम लोगों ने इस पर एक पुरानी वीडियो भी बनाई थी, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वो वीडियो और डिटेल में देख सकते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि अभी हमने देखा कि सम्राट अशोक ने बहुत सारे विभाग स्थापित किए थे स्त्रियों के लिए। जैसा कि हम जानते हैं कि अशोक को उनके अभिलेखों में पियदस्सी कहा गया है। पियदस्सी का मतलब है जो देखने में सुंदर हो। ऐसे भी सम्राट अशोक की प्राचीन नक्काशी तथा मूर्तियां मिलती हैं। कहीं भी कुरूप होने का चित्रण नहीं है। इसके विपरीत गुइमेत म्यूजियम पेरिस में अशोक की रखी नक्काशी अपनी कद काठी में प्रभावशाली और मनोहरी है। वे हर समय और हर जगह जनता की आवाज़ सुनने के लिए तैयार थे। अशोक ने संपूर्ण प्रजा को अपनी संतान बताया है। कारण कि अशोक प्रजावत्सल्य सम्राट थे। आज जो अत्यंत विकसित देश दुनिया के अल्प विकसित और अविकसित देशों की सार्वजनिक कल्याण की मदद करते हैं, वह अशोक की ही then है। भारत ने पहले अशोक राज में ही अंतर्राष्ट्रीय जगत में सार्वजनिक जन कल्याण के कार्यक्रम चलाए। यूनान के जिस सिकंदर ने हमारे पंजाब में खून की होली खेली थी, उसी यूनान में सम्राट अशोक ने बस दो ही पीढ़ी बाद दवाइयाँ बंटवाई थी। अशोक ने न सिर्फ मानवाधिकार की बल्कि जीव संरक्षण की भी बात चलाई थी। यहीं से जियो और जीने दो का सिद्धांत तैयार हुआ है। अशोक राज में दंड विधान समान था, व्यवहार की समानता और सभी पर बगैर भेदभाव के एक ही कानून लागू था। खुद सम्राट अशोक ने जन कल्याण के लिए बाग लगवाए, कुएं खुदवाए और विश्राम गृह बनवाए और पशुओं के लिए चिकित्सालय बनवाने वाले विश्व के प्रथम सम्राट बने। अशोक का अपमान राष्ट्र के लिए घातक। भारत में सम्राट अशोक को लेकर अनेक नाटक लिखे गए। चंद्रराज भंडारी ने सम्राट अशोक 1923 में ना, नाटक लिखा तो लक्ष्मी नारायण मिश्र ने अशोक 1926 नाम से नाटक की रचना की। दशरथ ओझा का विख्यात नाटक प्रियदर्शी सम्राट अशोक 1935 ईसा पूर्व में प्रकाशित हुआ था। जाहिर है कि वे गुलाम भारत के नाटककारों ने भी राष्ट्रनायक अशोक पर इतनी हल्की टिप्पणी नहीं की जितनी हल्की टिप्पणी daya prakash sinha ने की है। यदि मानव कल्याण के लिए धम्म कार्य पागलपन है तो फिर मानवता क्या है? daya prakash sinha हर हाल में अशोक की छवि धूमिल करने के लिए जिम्मेदार हैं। कारण है कि वे अप्रमाणिक तथ्यों को अन्य स्रोतों के बगैर सत्यापित किए कूड़ा की भांति बटोर लाए हैं और अशोक महान की छवि खराब कर रहे हैं। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।